Welcome to Pioneer classes. आज हम लोग हिंदी का टेंथ क्लास का हिंदी के ग्रामर पोर्शंस को रिवाइज करने वाले हैं। आपसे जो प्रश्न पूछे जाते हैं तो वो साहित्य वाला किताब से अपठित गद्यांश बारह अंक, तथ्यपरक आठ अंक, निबंध दस अंक, संवाद पत्र पाँच अंक, व्याख्यात्मक प्रश्न आते हैं। अब तो आपका बहुत ज़्यादा है, गद्य से आता है बीस अंक का, पद्य से बीस अंक का, और बाकी सारे व्याकरण से आते हैं पंद्रह अंक का, और पूरक पाठ्य पुस्तक से दस अंक का। इस प्रकार से आपके सौ अंक पूरे होते हैं। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं क्या, ग्रामर की। ग्रामर में आपका सबसे पहला जो चीज़ है वो है अपठित गद्यांश। तो बात कर लेते हैं कि इसको आप कैसे बनाइएगा, ठीक है। अपठित गद्यांश में कुछ तीन टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला रट्टूमल, जिसमें आपको कुछ दिमाग नहीं लगाना है, सीधे सीधे क्या करना है। दूसरा विचारुमल, और तीसरा, ठीक, तीसरा जो कि आपका अनुभव यानी चिंतन परक होगी। तो ये तीन टाइप के प्रश्न होंगे। <clears throat> एक में आपको वो सारे चीज को जब पढ़ें, गद्यांश को पढ़ें, तो आप क्या करते चलें, कीवर्ड निकालते चलें। कीवर्ड का मतलब जो चीज़ याद रखना है तो उसको आप अंडरलाइनिंग भी कर सकते हैं क्वेश्चन को पढ़ने वक्त ही। जैसे हम एक पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे देखिए हम किस टाइप से कीवर्ड निकालते हैं और किसको कीवर्ड बनाते हैं। मैं बिहारी हूँ, हमको कीवर्ड मिल गया बिहारी। मुझे बिहारी होने पर गर्व है। अब देखिए ये यहाँ पे बिहारी पहले ही आ चुका है, ठीक है, इसलिए बिहारी अब कीवर्ड नहीं रहा क्योंकि वो कीवर्ड हमारा यूज हो चुका है। बुद्ध की कर्मभूमि, तो यहाँ पे बुद्ध आ गया, ठीक है। महावीर की जन्मभूमि, महावीर आ गया। से जन्म लेकर मैं अपने आप को भाग्यशाली मानता हूँ। इस प्रांत में वैशाली जिला के अंतर्गत गोरौल थाना क्षेत्र में एक बड़ा गांव है। यहाँ पे वैशाली जिला और गोरौल, ये कीवर्ड हो गया जो कि आपको रट्टा मारने पड़ सकता है और इससे संबंधित नीचे क्वेश्चन आएगा। एक बड़ा गांव है जो शहर से दूर सुदूर हरियाली एवं विभिन्न रंगलियों और ऐतिहासिकता को समेटे हुए है, जिसे सोंधो नाम से जाना जाता है। सोंधो, यहाँ पे ये एक कीवर्ड हो गया। जानकार बताते हैं कि प्राचीन काल के में कभी महेंद्र सिंधु कोई राजा यहाँ राज करते थे, शायद उन्हीं सिंधु शब्द में सोंधो शब्द की उत्पत्ति हुई। खैर जो भी हो, उसने यहाँ की सभ्यता, संस्कृति और पौराणिकता के आधार पर अभी भी अभी भी <coughs> बनाए रखी। नारायणी एवं पुण्य सलीला गंगा, गंगा को और क्या किस नाम से जानते हैं, नारायणी के तट पर वैशाली अवस्थित, वैशाली जिला अवस्थित राजधानी पटना के उत्तर गंगा है, पटना के उत्तर गंगा पार है। अब यहां से क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है। पहला, बिहार किसकी जन्मस्थली है, जल्दी से बताइए। आपने अंडरलाइन किया था किसकी, महावीर की, ठीक है। बिहार किसकी कर्मस्थली है, ठीक, मुझे किस बात पे गर्व है? बिहारी होने पर। ठीक, यहाँ पे गोरौल गांव को और किस नाम से जानते हैं? सोंधो नाम से। सोंधो नाम उस गांव का किस राजा के नाम पर पड़ा? महेंद्र सिंह सिंधु। ठीक, पटना के उत्तर में कौन सी नदी बहती है? गंगा। आगे, गंगा को क्या उपमा दी गई? नारायणी और सलील पुण्य, पुण्य सलीला। ठीक, तो ये दोनों पुण्य सलीला और नारायणी गंगा को ही कहा गया। वैशाली जिला कहाँ है? बिहार में। तो इस टाइप से अगर देखें तो ये रट्टूमल वाला क्वेश्चन था। अब इससे एक क्वेश्चन और आएगा इस टाइप के गद्यांश से, वो गदा क्वेश्चन क्या आएगा? आ, इसका शीर्षक क्या होना चाहिए? तो इसका शीर्षक क्या होना चाहिए आपके हिसाब से? बिहारी, ठीक, बड़ा बिहारी, ठीक, बिहार, इस हिसाब से बिहार का गर्व। तो आप अपने हिसाब से शीर्षक के तीन गुण होने चाहिए प्रमुख। पहला, शीर्षक छोटा हो, दूसरा तथ्यों से संबंधित हो, और तीसरा बोलने में मजा आए, मतलब उतावलापूर्ण वाला हो, ठीक, कि सोचने पे मजबूर कर दे। ठीक, चलिए अब आगे देखते हैं। नीचे दिए गए गद्यांशों के जवाब ऐसे हो सकते हैं। गद्यांश के उपयुक्त शीर्षक दें, तो इसका शीर्षक <coughs> तो पहला और दूसरा क्वेश्चन है महेंद्र सिंधु कौन थे, तीसरा है वैशाली पटना के किधर स्थित है, और चौथा है लेखक को बिहारी होने पर गर्व क्यों है। अगर देखें पहला और चौथा कि शीर्षक क्या है और बिहारी होने पर गर्व क्या है, ये दोनों क्वेश्चन जो है पहला और चौथा क्वेश्चन ये संदर्भ बोध भाव बोध वाला क्वेश्चन है। मतलब इसमें आपको भाव समझना पड़ेगा कि क्या कहना है, क्यों गर्व हम कर सकते हैं, क्योंकि ये महावीर और गौतम बुद्ध की जन्मस्थली है, पहला गणराज्य है, गंगा यहाँ नदी बहती है, इसलिए इन सारे बातों पे हम गर्व कर सकते हैं। जबकि प्रश्न दो और तीन, महेंद्र सिंधु कौन है, ठीक, और वैशाली पटना के किधर स्थित है, ये दोनों गद्यांश में दिख रहा है। यथा दूसरा आंसर महेंद्र सिंधु सोंधो के राजा हैं एक लाइन, और तीसरा वैशाली पटना के उत्तर दिशा में। अतः ये गद्यांश के शीर्षक देने का सवाल है। जैसे आप गद्यांश को पढ़ेंगे और कुछ मुद्दे को गद्यांश में छाए रहेंगे, जैसे ऊपर के गद्यांश में बिहार का गौरव का वर्णन है, अतः मैं बिहारी हूँ, मेरा बिहार, गौरवशाली बिहार आदि शीर्षक हो सकते हैं। ठीक, तो आपको क्या करना है समझ में आया? पढ़ने वक्त ही उन सारे तथ्यों को क्या करना है, कीवर्ड को निकाल लेना है, और उसके बाद आपके लिए आसान हो जाएगा। तो बहुत सारा क्या करते हैं, क्वेश्चंस देखते हैं फिर जाके उसी लाइन को, तो बहुत बार क्या होता है कि आपकी समझ उस गद्यांश के प्रति बन ही नहीं पाती है।
और नहीं बन पाती है तो उसमें दो क्वेश्चन तो रट्टे वाला आप बना लेते हैं, परंतु जो समझने वाला क्वेश्चन है, चूंकि उस गद्यांश को आप पूरा नहीं पढ़ रहे हैं, लाइन बाय लाइन पढ़ रहे हैं, तो उसके आंसर देने में आपको दिक्कत होती है। तो पहले क्या करें, गद्यांश में पूरे कीवर्ड वाइज पढ़ लें, क्योंकि कीवर्ड वाइज पढ़ लेंगे तो आधा क्वेश्चन आपका बन जाएगा। क्यों? क्योंकि आधा उसी से डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर किया जाता है, और दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन ऐसा होता है जिसमें आपको सोचना पड़ेगा कि किस चीज़ से संबंधित है, तब लिखना पड़ेगा। ठीक है, आगे तो ये था गद्यांश जो कि आपका 20 नंबर का आता है। ठीक है, 12 नंबर का एक और 8 नंबर का एक। इस बार नया पैटर्न में ये 8-8 नंबर का दो को कर दिया है। चलिए अब देखते हैं पत्र। तो पत्र आता है आपका 5 नंबर का पक्का आता है। तो पत्र में दो टाइप का पत्र होता है, एक होता है औपचारिक पत्र, दूसरा होता है अनौपचारिक पत्र। औपचारिक पत्र किसको कहते हैं? तो विभिन्न संस्थाओं जैसे कार्यालय, प्रधानाध्यापक के पास, के थाना प्रभारी, जिला पदाधिकारी, दंडाधिकारी या संपादक के पास, ये सब के पास जो पत्र लिखना लिखा हो जाए वो आवेदन पत्र होता है। वो काम निकालने के लिए होता है, वो फॉर्मेलिटी के लिए नहीं होता है, वो किसी न किसी काम से। तो इसका फॉर्मेट क्या होगा? इसका फॉर्मेट जो आपको यहाँ दिख रहा है, सबसे पहले सेवा में, उसके बाद उस पद का नाम, जैसे सेवा में श्रीमान प्रधानाध्यापक महोदय, इसका मतलब क्या है? सेवा में यानी किससे सेवा लेना है। और श्रीमान प्रधानाध्यापक महोदय, इसका मतलब प्रधानाध्यापक से लेना है। श्रीमान मुख्यमंत्री जी मतलब मुख्यमंत्री से लेना है। अब उनके कार्यालय वो कहाँ बैठे हुए हैं, वो पत्र तुम आवेदन कहाँ करोगे, तो उसके ठीक नीचे उसका पता। उसके बाद विषय, तुरंत ये लिख देना चाहिए विषय, <coughs> विषय में कि किस लिए तुमने वो पत्र लिखा है, ठीक है। और उसके बाद महाशय, और उसके बाद पत्र का बॉडी, अपना मेन काम बता दो, और लास्ट में विश्वास भाजन या आपका आज्ञाकारी छात्र या जो भी आपका आज्ञाकारी नागरिक। और वहाँ पे आप ध्यान रखें, चूंकि ये परीक्षा भवन से लिखा जा रहा है, ठीक है, तो परीक्षा जनरली तौर पे पत्र हम फॉर्मेलिटी के लिए परीक्षा में सीख रहे हैं, तो परीक्षा में आप अपना नाम और वर्ग ये सब रोल नंबर नहीं डाल देना, ठीक, क ख ग लिख के छोड़ देना, ठीक। तो क्या होगा, अब दिनांक, बगल में दिनांक, आपको बगल में दिनांक लिखना है इस पत्र में। और वो वाला जो पत्र होता है परिवारों के पत्र, वहाँ पे सबसे पहले स्थान लिखते हैं, फिर दिनांक लिखते हैं, फिर आदरणीय, अगर किसी जैसे आदरणीय पिताजी, चाचा जी, ये सब के पास लिखना है, मित्र के पास लिखना है तो प्रिय, ठीक, तो उस हिसाब से संबोधन करेंगे। और उसके बाद पत्र का बॉडी लिखेंगे, और उसके बाद आपका उनसे रिश्ता जोड़ के लिखेंगे, जैसे मित्र के पास तो आपका मित्र, ठीक। और उस और बगल में एक चीज़ और, बगल में स्टाम्प बनाना इसमें ज़रूरी है, क्योंकि ये आप जाके सीधे नहीं पहुंचाएंगे। जैसे अगर नाना के पास पत्र लिख रहे हैं तो नाना के पास सीधे जाके नहीं देंगे ऑफिस में, ठीक, वहाँ पे नानी घर का एड्रेस लिखना पड़ेगा, तब वो नान, नाना के यहाँ पहुँचेगा, तो वो बाई पोस्ट जाएगा, इसलिए स्टाम्प बनाना जरूरी है। परंतु आवेदन पत्र क्या होता है, हम डायरेक्ट जाके जमा कर देते हैं, इसलिए उसमें स्टाम्प की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आशा है कि ये दोनों पत्र लिखना आप समझ गए होंगे।
यहाँ पे आपको पूरा का पूरा दिया गया है कि आप अभिवादन कैसे करें और ये सारी चीज़ तो आप प्रैक्टिस कर चुके होंगे। जैसे यहाँ पे आपको अलग-अलग टाइप का इस नोट्स आपको मिल गया होगा, तो इसमें आपको क्या करना है, जैसे पिता के पास तो उसमें संबोधन क्या यूज करना है, पत्र देने वाला आप अपना क्या यूज करेगा, मित्र के पास कैसे यूज होगा, थानाध्यक्ष के पास कैसे यूज होगा, ठीक, एड्रेस कैसे यूज होगा, ऊपर का फॉर्मेट कैसे होगा, ये पूरा का पूरा आपको कुछ कुछ चीज़ों का, खासतौर पे यहाँ पे पांच पत्रों का हमने फॉर्मेट आपको दिया है। दूसरा क्या है कि यहाँ पे आपको एक संपादक जी के पास पत्र लिखने के लिए, जैसे देखिए यहाँ पे हमने क्या किया है, सेवा में संपादक जी दैनिक जागरण पटना, मैं अब अपना नाम लिखेंगे, जैसे मैं सन्नी कुमार, पिता का नाम, निवास स्थान, उसके बाद सारा चीज़ लिखेंगे। और क्या अतः आपसे यहाँ किसी सामाजिक, राजनीतिक और व्यक्तिगत समस्या आने पर छात्र इसी तरह के पत्र लिखने का प्रयास करें, अतः आपके सादर अनुरोध है। और उसके बाद ये सारे चीज़ इसी फॉर्मेट में। अब आता है संवाद, ये भी पूछा गया है इस बार के अथी में। संवाद में आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले संवाद बड़ा नहीं होना चाहिए। संवाद में मैक्सिमम दस लाइन, दस लाइन से ज़्यादा की जरूरत नहीं है, परंतु संवाद में मूल रूप से आपका चेक किया जाएगा ग्रामर। संवाद में पत्र में चेक किया जाएगा फॉर्मेट, कि आपका फॉर्मेट सही है कि नहीं, परंतु संवाद में आपका ग्रामर चेक किया जाएगा, जैसे पूर्ण विराम, क्लोन, इन्वर्टेड कॉमा, ये सब चीज़ ज़बरदस्त चेक किया जाता है संवाद में। तो संवाद में आप तभी लिखने का रिस्क लें जब आप ग्रामेटिकल तरीके से फिट हों, और ग्रामर आपका गड़बड़ है तो पत्र वाला चुनाव करें, क्योंकि ये पत्र और और ये संवाद, ये दोनों चीज़ क्या आएगा, ये दोनों और अथवा में आएगा। तो या तो वो बनाओ या तो ये बनाओ, संवाद बनाओ या तो पत्र लिखो। तो अगर आपका ग्रामेटिकल गड़बड़ है तो पत्र चुनाव करें, और अगर आपका ग्रामेटिकल सही है तो संवाद चुनाव करें, ठीक। तो ये सारे, क्योंकि केवल आप टॉप अब इससे नहीं कर सकते हैं कि आप सारे क्वेश्चन जानते हैं या लिख के आए हैं, आपने अपने हिसाब से कौन सा क्वेश्चन सेलेक्ट किया है, क्योंकि आपको आता सब है परंतु अच्छा से कौन आता है, कहाँ पे आपकी कमजोरी है, तो आपको अपने कमजोरियों पे ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे मेरी कमजोरी है कि हर्षिकार दीर्घिकार हमारा समझ में नहीं आता, मतलब ग्रामेटिकल मिस्टेक सब जबरदस्त है, तो हम कभी संवाद वाला चूज ही नहीं करेंगे, क्योंकि संवाद वाला में वो लाइन बाई लाइन पढ़ लेगा, ठीक। और पत्र वाला में क्या करेगा, पत्र वाला में केवल फॉर्मेट देखेगा, तो वहाँ पे हमारा चांसेस ज़्यादा बनता है कि वो हमें पूरा में पूरा देगा, ठीक। तो इसलिए हम वहाँ पे भी सिलेक्शन, यानी युद्ध के मैदान में आप तलवार लेके पहुँचे ये इंपॉर्टेंट नहीं है, तलवार का कैसे यूज कर रहे हैं ये उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, खास तौर पे एग्जाम में, ठीक। चलिए आगे देखते हैं।
तो यहाँ पे आपका संवाद, संवाद में कुछ कुछ चीज़ें जैसे यहाँ पे दिया गया है, ये क्लोन की रोगी, डॉक्टर, डॉक्टर साहब नमस्कार, डॉक्टर नमस्कार बैठिए। अब यहाँ पे देखिए चूंकि संबोधन यूज किया है इसलिए क्या है, एक्सक्लेमेटरी सिंबल यूज किया है, ठीक, एक्सक्लेमेटरी सिंबल। तो ये सारे चीज़ का भी ध्यान कि कहाँ एक्सक्लेमेटरी सिंबल होगा, कहाँ इन्वर्टेड कॉमा होगा, कहाँ पे क्या होगा, प्रश्नवाचक चिन्ह होगा, कहाँ पे पूर्ण विराम होगा, ये सारे चीज़ का ध्यान आपको संवाद में रखना पड़ेगा। मतलब संवाद का मतलब है कि आपको विराम चिन्ह या का पूर्ण जानकारी हो, तब आपका संवाद में पूरा आने का चांसेस रहेगा। नहीं तो संवाद हमेशा आपको थोड़ा बहुत काट सकता है, संवाद में काटना उसके हाथ में रहता है, परंतु पत्र में वो काट नहीं पाएगा। <clears throat> ऊपर के उदाहरण में संवाद में रोगी और डॉक्टर के संदर्भ में समझाने की बात की गई है, और हमने क्या बोला, संवाद को जितना लंबा करोगे उतना ज़्यादा गलती के चांसेस होंगे। जैसे कोई कोई क्या कि हम तो बहुत लिख रहे हैं, इस चक्कर में क्या किया कि पाँच नंबर के संवाद है और वो क्या किया, दो पेजा लिख दिया। अब दो पेजा में मिस्टेक अब और ज़्यादा होगा, तो मतलब वो मिस्टेक में नंबर काटेगा, क्योंकि उसको पूर्ण विराम ये सारी चीज़ें, तो वो उस उस वक्त आपको ध्यान देना है कि आपको संवाद तभी यूज करना है जब आपका ग्रामर क्लियर हो, ठीक, नहीं तो पत्र आपके लिए सुरक्षित है। आगे निबंध कैसे लिखें, निबंध भी आपका दस नंबर का आता है। कुछ लोग क्या करते हैं कि निबंध के <coughs> शीर्षक, चूंकि टेंथ में जो निबंध आता है वो आपको हेडिंग पहले ही दे देता है कि आपको किस तरह से लिखना है, तो आप शीर्षक लिखना भूल जाते हैं। और क्या होता है कि गेस पेपर में जब आप देखिएगा और वहाँ से अगर चिट्टा मारते हैं या वहाँ से तैयारी करते हैं तो वहाँ पे आपकी कमजोरी क्या है कि वहाँ पे आपकी भूमिका, उसके बाद उपसंहार, ये सब की चर्चा ही नहीं है, वहाँ पे सीधे के सीधे पूरा का पूरा है। तो वो सब आपको एग्जामिनेशन में चूंकि वो जो शीर्षक दिया है वो प्रत्येक शीर्षक को आपको जगह देना है। प्रॉब्लम क्या होता है, सारे लोग कहीं ना कहीं से चिट्टा मार लेता है या तो निबंध में भी, और वो कर क्या रहा है कि पूरा का पूरा कहानी जैसा लिख दिया। जबकि अब निबंध जो टेंथ में आता है वो आता है शीर्षक वाइज कि आपको भूमिका में क्या लिखना है, आपको उपसंहार में क्या लिखना है, आपको बीच के पॉइंट में क्या लिखना है। अगर ये सारे चीज़, और चूंकि प्रत्येक पॉइंट पे दो नंबर है, मतलब वो अपने आप में दो नंबर का क्वेश्चन है, पांच पॉइंट आपको लिखना है और पांचों दो दो नंबर का क्वेश्चन है, तो आप दो नंबर के हिसाब से उसको लिखिए और उसमें तथ्यों को डालने की कोशिश कीजिए। और शीर्षक लिखना मस्ट है। सारे लोगों को हमने देखा है अभी तक कॉपी जांच करते थे तो कि जब निबंध आया तो वो शीर्षक लिखना ही भूल जाता है, ठीक। तो शीर्षक वाइज लिखो, चूंकि उसमें शीर्षक क्वेश्चन में दिए हुए हैं तो वो देखने के लिए थोड़े दिया है, ठीक। और शीर्षक लिखने से फायदा क्या है कि वो केवल शीर्षक पढ़ के नंबर दे देगा, अंदर वाला नहीं पढ़ेगा। और बाकी अगर आप पूरे के पूरे लिख देते हो कहानी जैसा, तो उस कंडीशन में घाटा क्या है कि वो सीधे सीधे दो को टिक मारेगा, दस नंबर के छः नंबर दे के निकल जाएगा, चार नंबर तो आपका वो सीधे लूट लिया बिना पढ़े हुए, भले ही आप कितना भी अच्छा लिखे हो। तो ऐसे सारे चीज़ को आपको ध्यान देने हैं, खासतौर पे ग्रामेटिकल खानी हिंदी के एग्जाम में, क्योंकि हिंदी का एग्जाम में हमारी छोटी छोटी चीज़ें जानकारियाँ नहीं होती है जो हमें हमारे नंबर को बहुत डाउन कर देता है। जैसे अगर चार नंबर आपका लेख में काट लिया तो आप समझ सकते हैं कि दो नंबर संवाद में आपके मिस्टेक में काट लिया। इस हिसाब से अगर वो बीस नंबर भी उड़ा दिया तो आपको बहुत पीछे चार पाँच परसेंट पीछे लेके चल जाएगा। तो आपको वहाँ पे इस बात का भी ध्यान रखना है और इस बार जो प्रैक्टिस टेस्ट आपका होगा तो उस वक्त भी ये चीज़ का ध्यान रखना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। भूमिका में क्या लिखा जाता है? चूंकि भूमिका और उपसंहार बीच के पॉइंट तो आपको लेख में दिए रहेंगे, उसके हिसाब से सोचें, परंतु भूमिका में क्या लिखना रहता है। किसी भी शीर्षक पर निबंध लिखते समय उनकी शुरुआती समझ और उसकी भूमिका में अवश्य लिखें। दरअसल भूमिका औपचारिक रूप से निबंध के तथ्यों तक पहुंचने का जरिया है। उदाहरण के तौर पर प्रदूषण के बारे में आपकी समझ, कौन वे कौन-कौन से हिस्से हैं जिसे आप अपने निबंध में शामिल करना चाहते हैं आदि, इसकी चर्चा आपको करनी पड़ेगी। यहाँ पे एक जबरदस्त सीक्रेट बताते हैं उप भूमिका लिखने का। जो बीच का तीन पॉइंट है ना, वो तीनों से तीन लाइन बना के डाल दो। बीच में तीन पॉइंट रहेगा कि प्रदूषण के प्रकार, प्रदूषण के आ, को कम करने के उपाय, तो वो तीनों को भूमिका में तुम कैसे जोड़ के लिखते हो, बस उस तीनों पॉइंट से तुमको लाइन बना के भूमिका में लिखना है। ये पहला काम है, ठीक। मतलब भूमिका वाला वो दे ले ही है कि क्या लिखना है आपको, बस तुम्हारा थोड़ा सा दिमाग लगाना है। और उसके बाद उसके पॉइंट को बारी बारी से जो भूमिका में लिखे हो ना, उसी चीज को लंबा चौड़ा खींच के जितना लपेट सकते हो लपेट के दो दो नंबर ला एक पैराग्राफ बना के लिख दो, ठीक। उपसंहार, उपसंहार में क्या करना है, जो जो चीज तुमने लिखे हो उन सबको निचोड़ो और फिर से लिख दो। मतलब तो उपसंहार क्या होता है, निबंध की शुरुआत, जैसे भूमिका निबंध की शुरुआत है वैसे ही उपसंहार का समाप्त है। उपसंहार में पूरे निबंध के महत्वपूर्ण हिस्सों पे के साथ आप अपने विचार को जोड़ने का स्थान प्राप्त कर सकते हैं। मतलब उपसंहार में ये चीज कि अतः, अतः करके उपसंहार लिखें, अतः हम कह सकते हैं कि प्रदूषण एक बहुत ही जटिल समस्या का रूप लिए हुए है। एक दिन ऐसा अनुमान लगाया जा सकता है कि इसी रूप से अगर प्रदूषण बढ़ता गया तो सृष्टि समाप्त हो जाएगी, सृष्टि पर जीवन समाप्त हो जाएगी। ये तुम्हारा अपना तरफ से क्या हुआ कि हम अनुमान लगाते हैं, मतलब तुमने अपना जोड़ दिया। तो उपसंहार में तुम्हें अपना जोड़ना है, ऐसा लगना चाहिए कि तुम अपने सजेशन दे रहे हो या तुम अपना अनुमान लगा रहे हो, तो ये आखिरी में होना चाहिए। आगे तो ये आपका 10 मार्क्स का पूछता है। अब है व्याकरण के उन छोटे-छोटे पार्ट पे बात कर लेते हैं जो आपसे पूछते हैं 15 अंक के खास तौर पे। शब्द, सबसे पहला टॉपिक है आपका शब्द। <coughs> तो शब्द एक या अधिक अक्षर से बनी हुई स्वतंत्र एवं सार्थक ध्वनि। शब्द एक या एक से अधिक अक्षर से बनी हुई स्वतंत्र एवं सार्थक ध्वनि समूह को शब्द कहते हैं, जैसे कलम, थाली। शब्द के भेद, शब्द के अलग अलग आधारों पे अलग अलग तरीके के भेद हैं। जैसे अर्थ के आधार पे दो टाइप के होते हैं, सार्थक, निरर्थक। जैसे कमल, कमल बोलते हैं तो इसका मतलब कुछ होता है, कोई फूल की बात कर रहे हैं, ठीक है। कलम, कलम हम लिखने वाले की बात कर रहे हैं, परंतु लकम लकम ऐसा कुछ होता ही नहीं, तो ये निरर्थक हो गया। तो जिससे हमको कुछ पता चले कि क्या बात चल रही है तो वो सार्थक है, जिससे पता ही नहीं चले वो निरर्थक है। तो ये अर्थ के आधार पे दो टाइप के शब्द हुए। अगला रूपांतरण के आधार पे, रूपांतरण के आधार पे, ठीक, <coughs> रूपांतरण के आधार पे क्या होता है, विकारी और अविकारी। विकारी शब्द उसको बोलते हैं जिसको बिगाड़ा जा सके, और अविकारी जिसका तुम कुछ नहीं बिगाड़ सकते हो। जैसे नहीं, इसको तुम बिगाड़ नहीं सकते हो, परंतु गाना, गाना को गाती, गाते, गा, गाता, इस टाइप से हम लिंग के आधार पे चेंज कर सकते हैं, वचन के आधार पे चेंज कर सकते हैं, तो वो सब क्या हो जाएगा, विकारी शब्द। तो लिंग, वचन, पुरुष, ये सब के आधारों पे जिस शब्द में परिवर्तन किया जा सके वो क्या है, विकारी शब्द है, ठीक है। और अविकारी शब्द जिसमें कोई परिवर्तन नहीं हो, जैसे कोई, कोई को तुम लड़की के लिए यूज करो या लड़का के लिए, वो कोई कोई ही रहेगा, ठीक है। आगे रचना के दृष्टि से, रचना के दृष्टि से तीन प्रकार के शब्द होते हैं, ठीक है। रूढ़, वह रूढ़ शब्द उसे कहते हैं जिसका टुकड़े का कोई अर्थ नहीं हो, जैसे लोटा, तो लो अलग कर दो, टा अलग कर दो, इसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो जिसके टुकड़े का कोई मतलब ना हो वो हो रूढ़ शब्द। यौगिक शब्द जिसका टुकड़े का भी अर्थ हो, जैसे विद्यालय, विद्या आलय, आलय मीन्स घर, विद्या मीन्स विद्या, ठीक है। तो ये दोनों का मतलब है, इसलिए ये योग रूढ़ यौगिक शब्द है। एक होता है योग रूढ़ शब्द जिसका एक विशेष अर्थ हो, ठीक है। जैसे लंबोदर, लंबा है उदर जिसका, मतलब गणेश, बोल भले लंबोदर रहे हैं परंतु बोल रहे हैं गणेश को, ठीक है, इस टाइप के। आगे उत्पत्ति के दृष्टि से तीन, मतलब जो भारत का मूल में उत्पन्न हुआ है उसको तत्सम कहते हैं। जो आर्य संस्कृति थी वहां संस्कृत के शब्दों को तत्सम शब्द कहते हैं हिंदी में। आगे तद्भव, तो जो हिंदी का अपना शब्द है उसे हम क्या कहते हैं, तद्भव। देशज, जो, जो अपने देश में मगही, मैथिली ये सब का शब्द है, यानी लोकल लैंग्वेज वाला जो है वो है देशज, जैसे लोटा, ठीक है। आगे विदेशज, तो जो बाहर से आया, जैसे डॉक्टर, मोबाइल, टेलीफोन, ये सब जो बाहर से चीज़ें आया है, हॉस्पिटल, ये सब शब्द जो हम यूज करते हैं ये बाहरी शब्द है, इंग्लिश वाले शब्द हैं, तो ये विदेशी शब्द हो गया। आशा है शब्द के बारे में आपका क्वेश्चन क्या आएगा, शब्द से आप क्या समझते हैं, या तो सीधे सीधे आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे, और या तो आएगा शब्द का रूपांतरण के दृष्टि से भेद बताइए, शब्द का अर्थ के दृष्टि से भेद बताइए, शब्द का रचना के दृष्टि से भेद बताइए। सबसे ज्यादा बार पूछा गया है शब्द का उत्पत्ति के दृष्टि से भेद बताइए, और उत्पत्ति की दृष्टि से चार भेद। तो आपको आशा है कि शब्द क्लियर हो गया होगा। अब है वचन।
क्या है? वचन। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया के जिस रूप से संख्या एक या अनेक का बोध हो उसे हम वचन कहते हैं। जैसे लड़का, एक, एक लड़का, लड़के बहुत सारा, लड़की एक, लड़कियां बहुत सारा, तो ये हो गया मैं एक, हम बहुत सारा। आगे वचन के भेद, एक वचन और बहुवचन। एक वचन किसे कहते हैं? शब्द के जिस रूप से एक ही व्यक्ति या वस्तु का बोध हो उसे हम एक वचन कहते हैं। जैसे लड़की, घोड़ा, शाखा, मैं, तू। बहुवचन शब्द के जिस रूप से अधिक व्यक्तियों का बोध हो उसे हम क्या कहते हैं? हैं? लड़कियां बहुवचन कहते हैं। लड़कियां, घोड़े, शाखाएं, हम, तुम लोग, इस टाइप से। हाँ, यहाँ पे एक बात ध्यान रखने वाली बात है, वो आप नोट डाउन कर लें कि आपको ग्रामर के पुस्तक से क्या करने हैं कि एक के अनेक रूप बनाने हैं। जैसे लड़के का, लड़का का लड़के, राजा का राजाओं, तो इस चीज टाइप से आप प्रैक्टिस कर लें। आगे है वाक्य, सार्थक शब्दों का क्रमबद्ध वाक्य। अब वाक्य किसको कहते हैं? तो वाक्य क्या होता है? शब्दों को जोड़कर एक मीनिंगफुल हम लाइन लिखते हैं। तो सार्थक शब्दों, सार्थक शब्दों का क्रमबद्ध समूह जिससे कोई भाव स्पष्ट हो वाक्य कहलाता है। जैसे राम पुस्तक पढ़ता है, इसमें हमें पता चल रहा है क्या काम हो रहा है, किसी चीज की फीलिंग आ रही है, तो ये क्या है आपका वाक्य है। रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद हैं और ये इससे क्वेश्चन पूछा गया है, सरल वाक्य, मिश्र वाक्य और संयुक्त वाक्य। सरल वाक्य किसको कहते हैं? तो सरल वाक्य जिस वाक्य में कर्ता, एक कर्ता और एक क्रिया हो उसे सरल वाक्य। जैसे राम पढ़ता है, कर, करने वाला कर्ता यानी राम, और पढ़ना एक क्रिया, तो एक कर्ता एक क्रिया क्या है वो सरल वाक्य। याद रखें, एक कर्ता एक क्रिया, सरल वाक्य। इससे ऑब्जेक्टिव पूछा गया है, इस बार मॉडल पेपर में पूछा गया है, सेंटर में भी पूछा गया है, मतलब आपका बोर्ड एग्जाम में भी पूछा जाएगा। ठीक है, तो सरल वाक्य क्या है? जिसमें एक कर्ता एक क्रिया, एक काम करने वाला और एक काम, ऐसा हो तो उसे सरल वाक्य कहते हैं। मिश्र वाक्य, जिस वाक्य में एक सरल वाक्य के अलावा एक या एक से अधिक आश्रित उपवाक्य हो उसे मिश्र वाक्य कहते हैं। जैसे यह वही विद्यालय है जहां मैं पढ़ता था, तो इसमें क्या है, एक आश्रित वाक्य है, क्योंकि विद्यालय नहीं होता तो मैं पढ़ता नहीं। ठीक है, तो एक वाक्य से दूसरा वाक्य अगर जुड़ा हुआ हो तो उसे बोलेंगे क्या, मिश्र वाक्य। संयुक्त वाक्य किसको बोलते हैं? जिस वाक्य में दो या दो से अधिक सरल या मिश्र वाक्य हो, ठीक है, मतलब दो कर्ता या दो से अधिक कर्ता, दो क्रिया तथा दो से अधिक क्रियाएं हो, उसे हम मिश्र वाक्य किसी अव्यय द्वारा जुड़े होते हैं उसे संयुक्त वाक्य कहते हैं। जैसे वह धनी है लेकिन बहुत घमंडी है। अब इसमें देखिए दो सरल वाक्य जुड़ा हुआ है लेकिन से, वह धनी है लेकिन बहुत घमंडी है, तो यहाँ पे लेकिन अब यह है तो इससे जुड़ा हुआ है, तो ये होगा संयुक्त वाक्य। मिश्र वाक्य, मिश्र से मिश्र जुड़ना। मैं रोटी खाकर लेटा कि पेट में दर्द होने लगा और दर्द इतना बढ़ा कि तुरंत डॉक्टर को बुलाना पड़ा। तो ये एक क्या है, संयुक्त वाक्य है। आशा है सरल वाक्य, मिश्र वाक्य और संयुक्त वाक्य आप आसानी से समझ गए होंगे। यहां से इस बार क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछा गया है, या केवल वाक्य से तीन क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में मॉडल पेपर में है, ठीक। तो आप समझ सकते हैं कि इस वाक्य को 12th में भी है, ठीक। तो वाक्य की संज्ञा को थोड़ा कम कर देवल गया है वेटेज, फिर भी आप जान लें संज्ञा किसे कहते हैं। तो किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव के नामों को संज्ञा कहते हैं, जैसे मनुष्य, गाय, विद्यालय, छात्र, शिक्षक। अर्थ के आधार पे याद रखें, अर्थ के आधार पे संज्ञा के पांच भेद हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जैसे कि जिसे खास व्यक्ति का बोध होता है, राम, रहीम, जो। जातिवाचक जिससे जाति का बोध होता है, गाय, मनुष्य, वृक्ष। समूहवाचक संज्ञा, दल, मेला, सभा, सेना। चौथा द्रव्यवाचक संज्ञा, सोना, घी, चावल। पांचवा भाववाचक संज्ञा, बचपन, मिठास, ईमानदारी, बुढ़ापा। हाँ, यह इसका क्वेश्चन कैसे पूछता था पहले, अब तो ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में आएगा, कैसे आएगा वो, परंतु <coughs> इसका पहले क्वेश्चन आता था संज्ञा से आप क्या समझते हैं, संज्ञा के भेदों को सोदाहरण लिखें। यहाँ पे देखिए भेदों को उदाहरण के साथ लिखना है। बहुत सारा लोग क्या करता था, पूछा है दो नंबर में, एक लिख देता था आठ नंबर लाइक कि संज्ञा के डिफिनेशन दो, इसके भेद के प्रकार लिखो, और पहला नंबर पे व्यक्तिवाचक, मतलब जैसा कि यहाँ दिखाया गया है आपको बिल्कुल इसी टाइप से लिखना रहता है। दो से तीन नंबर में पूछ रहा है और आप लंबा चौड़ा लिख रहे हैं, मतलब आप गलत कर रहे हैं, क्योंकि उसको ज़्यादा से ज़्यादा मौका दे रहे हैं कि वो नंबर काटे आपका, क्योंकि वो जितना गलती ढूंढ पाएगा उतना नंबर काटेगा। आगे सर्वनाम, इस सर्वनाम भी बहुत बार पूछा गया है। संज्ञाओं के स्थान पर या उनके बदले जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उसे सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम के मूल रूप से छह भेद होते हैं। अब डायरेक्ट पूछा गया है क्वेश्चन कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, छह भेद। पहला पुरुषवाचक सर्वनाम, जैसे मैं, तुम, वह। निश्चयवाचक सर्वनाम यह, वह। अनिश्चयवाचक सर्वनाम कोई, कुछ। प्रश्नवाचक सर्वनाम कौन, क्या। संबंधवाचक सर्वनाम जो, सो। और निजवाचक सर्वनाम आप, स्वयं। तो आप इसके भेदों के साथ क्या याद रख लें, एग्जाम्पल याद रखें, क्योंकि आपको ऐसे ही आएगा क्वेश्चन। सर्वनाम से आप क्या समझते हैं, इसके भेदों को सोदाहरण लिखें, क्वेश्चन ऐसा ही आएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। विशेषण, जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बतलाता है उसे हम विशेषण कहते हैं, जैसे अच्छा, लाल। विशेषण के भेद, संख्यावाचक विशेषण एक दो, दूसरा परिणामवाचक विशेषण थोड़ा बहुत, तीसरा गुणवाचक विशेषण गोरा काला, चौथा सर्वनामिक विशेषण ऐसा आदमी कहाँ मिलेगा, यह ले लो। आगे क्रिया, जिस शब्द से किसी काम के करने या होने का बोध हो उसे क्रिया कहते हैं। जैसे खाना, पीना, उठना, बैठना। क्रिया के विविध रूप, क्रिया के बहुत सारे रूप यहाँ दिए गए हैं, परंतु इंपॉर्टेंट आपका इतना ज़्यादा नहीं है, ठीक। पहला है नाम बोधक क्रिया, उदास होना। दूसरा पूर्वकालिक क्रिया, वह खाकर सो गया, खाकर, जाकर, गाकर, ये पूर्वकालिक क्रिया होता है, ऐसे याद रखिएगा। पूर्वकालिक क्रिया मतलब वो काम कर लिया गया है। आगे अकर्मक क्रिया, रीता चिल्लाती है, जिसको किसी कर्म के साथ जरूरत ना पड़े, जैसे चिल्लाना, रोना, अब वो उसके लिए कोई वस्तु की जरूरत नहीं पड़ती है, परंतु खाना पीना तो उसके लिए कोई वस्तु की जरूरत पड़ती है, कोई वस्तु रहेगा तब तो खाएगा या पिएगा, तो वो हो गया सकर्मक क्रिया। जहाँ पे कर्म की जरूरत पड़े सकर्मक, जहाँ पे कोई कर्म जैसे सोने के लिए किसी की चीज़ की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो <clears throat> आगे सकर्मक क्रिया, जैसे वह स्वेटर बुनती है, बुनना, तो कुछ तो बुन रहा होगा, ठीक, तो बुनना एक क्रिया है, परंतु क्या बुन रहा है, स्वेटर बुन रहा है। तो क्या लगा के अगर तुम क्वेश्चन करते हो और उसका जवाब आता है तो वो सकर्मक है, जवाब नहीं आता है तो अकर्मक है। एक कर्मक क्रिया, रंजना पुस्तक पढ़ती है, एक बार में एक ही पुस्तक पढ़ सकता है कोई, तो उसको बोले एक कर्मक क्रिया, ठीक है, एक बार में एक ही पुस्तक पढ़ सकता है, तो जिसके साथ केवल एक ही अथी लगाया जा सकता है वह पुस्तकें पढ़ती है, ऐसा होगा ही नहीं, कभी भी कोई आदमी एक ही पुस्तक एक बार में पढ़ पाएगा। आगे द्विकर्मक क्रिया, दीदी मुझे संस्कृत पढ़ाती है, अब यहाँ पे पे द्विकर्मक क्रिया इसे कहेंगे। और उसके बाद है सहायक क्रिया, संयुक्त क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, पुनर्युक्त क्रिया, क्रियार्थक क्रिया, नाम धातु, ये सब क्रियाओं के प्रकार हैं। कौन कौन? सहायक क्रिया, जैसे कोई काम करने में सहायता कर रहा है, जैसे आनंद गाता है। संयुक्त क्रिया, प्रेम बढ़ता है। प्रेरणार्थक क्रिया, पिता पुत्र से पत्र लिखवाता है, प्रेरणार्थक मतलब प्रेरणा दे रहा है, उससे करवा रहा है काम। आगे पुनर्युक्त क्रिया, मिलजुल कर रहे। क्रियार्थक संज्ञा, ठीक, टहलना एक व्यायाम है। आगे नाम धातु, उसमें मेरी संपत्ति हथियाली, ठीक, तो उसने, इसने, इस टाइप का जब रहे तो वो। अब है आगे अव्यय, इससे भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अव्यय उन शब्दों को कहते हैं जिनमें लिंग, वचन, पुरुष, जिसको अविकारी शब्द आपने बोला था, हमने बोला था, आदि के कारण कभी कोई परिवर्तन नहीं आता, जैसे बहुत, भारी, यहाँ, वहाँ, आगे, पीछे, लेकिन, परंतु, वाह, धन्यवाद। अव्यय के भेद, तो क्रिया विशेषण अव्यय, संबंध बोधक अव्यय, समुच्चय बोधक अव्यय, विस्मयादि बोधक अव्यय। क्रिया विशेषण में धीरे धीरे, संबंध बोधक में आगे, बिना, बिना अपेक्षा, समुच्चय बोधक और वह, समुच्चय बोधक मतलब जो जोड़ने का काम करता है, ठीक है, संबंध बोधक जो दो शब्दों को जोड़ता है, क्रिया विशेषण जो क्रियाओं की विशेषता बतलाता है, और विस्मयादि बोधक जो स्पेशल इफेक्ट डालता है, आह, वाह, काश, शाबाश।
आगे कारक के भेद, तो कारक के भेद क्या है? कारक संज्ञा अथवा सर्वनाम का वह रूप जो वाक्य के अंत में शब्दों विशेषतः क्रिया से अपना संबंध प्रकट करता है, कारक कहलाता है। जैसे कर्ता कर्म। कारक के भेद और विभक्तियां, कर्ता ने कर्म को करण से या द्वारा, चौट संप्रदान का के लिए अपादान से, छठा संबंध काके की, सातवां अधिकरण में पर, आठवां संबोधन हे अरे रे। यहाँ पे आपको सीधे सीधे ही कर्ता चिन्ह पूछेगा। कभी कभी ऐसा पूछा जाता था, अब तो वो बंद कर दिया। एक ऐसा वाक्य बनाए जिसमें आठों कारक हो, ठीक। तो हे भाई, राम ने रावण को सीता के लिए अयोध्या से चलकर, ठीक, बाण से, बानरों की सहायता से, ठीक, उसके नाभि में लंका जाकर मारा, इसमें सब आ जाएगा, ठीक। तो इस टाइप से लंबा सा वाक्य बनाएंगे और उसमें आठों कारक हो। आगे संधि, दो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसे संधि कहते हैं। जैसे रमा प्लस ईश रमेश, दिक प्लस अंबर दिगंबर, मनः प्लस जा मनोजा। संधि के भेद, संधि के मूल रूप से तीन भेद हैं। स्वर संधि, जो दो स्वरों के मेल से उत्पन्न विकार अथवा रूप परिवर्तन को स्वर संधि कहते हैं। स्वर संधि के पांच भेद होते हैं, ये तो आप पढ़े होंगे। कौन कौन सा? दीर्घ संधि, ठीक, इसको हमने याद भी करवाया था क्या, आ के बाद आ, ई के बाद ई, उ के बाद उ, री के बाद री, री के बाद री, री के बाद री रहे तो वो अपने जैसा बन जाता है, इसको दीर्घ संधि कहते हैं। जैसे विद्या प्लस आलय विद्यालय। गुण संधि, आ के बाद ई ए बनता है, आ के बाद उ ओ बनता है, आ के बाद री अर बनता है, तो इसको बोलते हैं क्या, गुण संधि। आगे है वृद्धि संधि, आ के बाद ए ऐ, आ के बाद ओ औ, तो इसको बोलते हैं वृद्धि संधि। जैसे सदा प्लस एव सदैव, देव प्लस इंद्र देवेंद्र, देवेंद्र गुण संधि, ठीक है। आगे यन संधि, तो ये हम लोग क्या कहते हैं, ई के बाद कोई, ई के बाद कोई या उ के बाद कोई वा, री के बाद कोई रा, री के बाद कोई ला, तो ये क्या हो गया, यन संधि। यरा लावा जहां बनता है उसको बोलते हैं यन संधि। अयादि संधि क्या है, ए के बाद कोई ऐ, ऐ के बाद कोई आय, ओ के बाद कोई औ, औ के बाद कोई नहीं, अब ओ, ओ के बाद कोई अब, और औ के बाद कोई अब। तो ये था आपका व्यंजन संधि। जिन दो वर्णों में संधि होती है उसमें यदि पहला वर्ण व्यंजन और दूसरा वर्ण स्वर हो या व्यंजन हो, मतलब व्यंजन का व्यंजन से या स्वर से संधि होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे व्यंजन स्वर, व्यंजन स्वर मतलब व्यंजन स्वर और व्यंजन व्यंजन, व्यंजन स्वर का मतलब जगत प्लस ईश जगदीश, व्यंजन व्यंजन तो ये, ये क्या है, जगत प्लस नाथ जगन्नाथ, ठीक है। आगे तीसरा विसर्ग संधि, विसर्ग के साथ स्वर या व्यंजन की संधि को विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे विसर्ग स्वर विसर्ग और स्वर, जैसे दुह प्लस आचार दुराचार, विसर्ग प्लस विसर्ग व्यंजन और विसर्ग और व्यंजन, यशः प्लस दा यशोदा। आगे समास, दो या दो से अधिक पदों को विभक्त <coughs> चिन्हों को छोड़कर एक पद कर दिया जाना क्या कहलाता है? समास कहलाता है। जैसे नीलकंठ, महापुरुष, ठीक। समास के भेद, समास के सात भेद होते हैं, याद रखें। अव्ययी भाव समास जैसे यथाशक्ति, तत्पुरुष समास, राजपुरुष, कर्मधारय समास, नीलकमल, द्विगु समास, त्रिफला, नय समास, अनाथ। छठा द्वंद्व समास, सीताराम, ठीक। सातवां बहुव्रीहि समास, पीताम्बर। इसको पहचानने के लिए कैसे? तो अव्ययी भाव जिसका पहला पद अव्यय हो उसे अव्ययी भाव कहेंगे। तत्पुरुष जिसका दोनों पद प्रधान हो उसको बोलेंगे तत्पुरुष। कर्मधार जिसका नीलकमल जिसका दोनों पद अर्थात तत्पुरुष में प्रथम पद प्रधान हो, और क्या है कर्मधार दोनों पद। और द्विगु, द्विगु में जिसका प्रथम पद संख्यावाची हो, जैसे त्रिशूल, तो उसमें त्रि संख्यावाची है, ठीक है। उसके बाद है नए जो विपरीतार्थक हो, आ वाला लगा हुआ, अनाथ, ठीक है, असत्य, तो ये सब क्या है, नए समास है। द्वंद्व जिसका दोनों पद प्रधान हो, सीताराम, ठीक है। बहुव्रीहि पीताम्बर जिसका विशेष अर्थ हो। चलिए अब आगे बात करते हैं उपसर्ग और प्रत्यय। उपसर्ग के बारे में कहा गया, उपसर्ग वह शब्दांश है जो किसी शब्द के पहले आकर अर्थ में परिवर्तन करता है। जैसे प्र से बन गया प्रहार, पहले हार का मतलब कोई गला में पहनने वाला था, प्रहार मतलब हो गया मारने के लिए। परा, जैसे परा का मतलब हो गया प्रभाव, ठीक है, परा से बन गया प्रभाव। अन, अन से बन गया अनपढ़, पहले था पर, अब बन गया अनपढ़। बे, पहले था ईमान, अब बन गया बेईमान। प्रत्यय, जो शब्द <laughs> शब्दों के बाद लगाए जाते हैं उन्हें प्रत्यय कहते हैं। जैसे भला प्लस आई भलाई, पर प्लस आई पढ़ाई, मनुष्य प्लस ता मनुष्यता, बाजी प्लस गर बाजीगर। आगे वाच्य, कर्ता कर्म और भाव के अनुसार क्रिया के रूप परिवर्तन को वाच्य कहते हैं। जैसे राम रोटी खाता है, राम ने रोटी खाई और सीता से चला नहीं जाता। वाच्य के भेद, कर्तृवाच्य, जिस वाक्य में कर्ता की प्रधानता होती है, अर्थात जिसमें कर्ता लिंग वचन पुरुष के अनुसार क्रिया के लिंग वचन पुरुष हो, उसे कर्तृवाच्य कहते हैं। जैसे राम आम खाता है, अगर सीता रहती तो सीता आम खाती है, ठीक है, सीता आम खाती है। राम और रहीम आम खाते हैं, मैं खाता हूँ। नोट, इन चार वाक्यों पर विमर्श करने के बाद पता चलता है कि कर्ता के अनुसार क्रिया बदल रही है। जैसे पहले में राम के अनुसार क्रिया है और दूसरे वाक्य में सीता के अनुसार खाती है। कर्मवाच्य, कर्म के अनुसार यदि क्रिया में परिवर्तन पुरुष वचन लिंग में हो तो उसे कर्मवाच्य कहते हैं। जैसे राम ने रोटी खाई, सीता ने भात खाया, हम लोगों ने संतरे खाए। नोट, इन तीनों वाक्यों का विश्लेषण करने पर पता चलता है कि पहले वाक्य में क्रिया खाई कर्म रोटी के अनुसार है, यहाँ कर्ता राम पर क्रिया निर्भर नहीं करती है। इस प्रकार अन्य वाक्यों में भी देखा जा सकता है। भाववाच्य, भाववाच्य में भाव की प्रधानता होती है, अर्थात इसमें क्रिया के लिंग, पुरुष एवं वचन, कर्ता या कर्म के अनुसार नहीं होता है। भाववाच्य सर्वदा अकर्मक क्रिया से होती है, जैसे राम से या राम द्वारा चला नहीं जाता, सीता से या सीता द्वारा चला नहीं जाता, ठीक, और लड़कों से लड़कों द्वारा चला नहीं जाता। उपयुक्त उदाहरणों में हम देखते हैं कि इस भाव की प्रधानता है। इसमें वाक्यों में आई क्रियाओं जाता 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 भाव क्रिया के अनुसार है, अतः यह भाववाच्य हुआ। इसमें कर्म नहीं होता है और कर्ता में भी कुछ लेना देना नहीं है, सिर्फ भाव की प्रधानता रहती है। संक्षेप में याद रखें, कर्ता के अनुसार कर्तृवाच्य, कर्म के अनुसार कर्मवाच्य और भाव के अनुसार भाववाच्य। आगे उच्चारण स्थान, इससे क्वेश्चन जरूर रहता है आपका ऑब्जेक्टिव, तो याद रखें आ, आ क वर्ग और ह और विसर्ग कंठ से बोला जाता है, ई ई च वर्ग य और स तालु से बोला जाता है, री ट वर्ग र और मूर्धन्य स मूर्धा से बोला जाता है, वहीं त वर्ग ल और स दंत से बोला जाता है, उ उ और प वर्ग ओस से बोला जाता है, और पंचमाक्षर अंग य न न और म अनुस्वार और चंद्रबिंदु नासिका से बोला जाता है, ए और ए कंठ तालु से बोला जाता है, ओ और औ कंठोष्ठ से बोला जाता है और व व दंतोष्ठ से बोला जाता है। आगे आपसे पूछा जाता है बलाघात, ठीक है, बलाघात और स्वराघात। अब देखते हैं बलाघात क्या है। शब्द बोलते समय अर्थ उच्चारण की स्पष्टता के लिए जब किसी अक्षर पर अधिक बल देते हैं तो इस क्रिया को स्वराघात या बलाघात कहते हैं। जैसे इंद्र, तो यहाँ पे हमने ना पे जोड़ दिया, विष्णु नु पे जोड़ दिया, इसमें संयुक्त अक्षर पहले ई और दूसरे में वी, बी पर जोड़ दिया गया है। अब है पदबंध और उपवाक्य। पदबंध वाक्य के उस भाग को जिसमें एक से अधिक पद परस्पर संबंध होकर अर्थ तो देते हैं किंतु पूरा अर्थ नहीं देते, उसे पदबंध या वाक्यांश कहते हैं। जैसे भारत के प्रधानमंत्री थे कि हैं पता नहीं चल रहा है, ठीक है। पदबंध की विशेषताएं, इसमें एक से अधिक पद का होना आवश्यक है।
पदबंध वाक्यांश होता है, इसमें सभी पद एक इकाई के रूप में रहते हैं। पदबंध के भेद, संज्ञा पदबंध मिट्टी का तेल, सर्वनाम पदबंध सदा सत्य बोलते हैं, विशेषण पदबंध चांद से भी प्यारा, क्रिया पदबंध जाता रहता था क्या कहा जा सकता है, क्रिया विशेषण आधी रात तक, वर्ष के अंत तक, जमीन पर लेट तो लौटते हुए। उपवाक्य ऐसा पद समूह जिसका अपना अर्थ हो, जो एक वाक्य का भाग हो और जिसमें उद्देश्य और विधेय उपवाक्य कहलाता है। जैसे मोहन ने कहा कि मैं खेलूंगा, यहाँ मोहन ने कहा प्रधान वाक्य है, जबकि मैं खेलूंगा उपवाक्य है। उपवाक्यों के आरंभ में अधिकतर जिससे ताकि, जो, जितना, जयो तयो, चुकी, क्योंकि, यद्यपि, जब, जहाँ इत्यादि होते हैं। उपवाक्य के तीन प्रकार हैं, ये सारे याद रखें। उपवाक्य के तीन प्रकार हैं। संज्ञा उपवाक्य, राम ने कहा कि मैं खेलूंगा। विशेषण उपवाक्य, वह आदमी जो कल आया था आज भी आया है। ग क्रिया विशेषण उपवाक्य, जब पानी बरसता है तब मेढक बोलते हैं। आगे पदवाद, पदबंध और उपवाक्य में अंतर, तो क्या है पदबंध? पदबंध में क्रिया नहीं होती और उपवाक्य में क्रिया होती है। पदबंध पूर्ण अर्थ नहीं देता, उपवाक्य पूर्ण अर्थ देता है। मुहावरे की बात कर लेते हैं। मुहावरा ऐसे वाक्यांश होते हैं जिसमें आए हुए शब्दों का हूबहू या समान अर्थ नहीं लिया जाता, अपितु विशेष अर्थ लिया जाता है। और यह कुछ मुहावरे हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना, हाथ का मैल, तुच्छ वस्तु, श्री गणेश करना, प्रारंभ करना, आंखों का तारा, बहुत प्यारा, तलवा चाटना, खुशामद करना, आंख खुलना, बोध होना, आंख दिखाना, क्रोध करना, आंख नीली पीली करना, नाराज होना, उंगली उठाना, बदनाम करना, कमर कसना, दृढ़ निश्चय करना, कलेजा फटना, ईर्ष्या होना, कान काटना, मात करना, टन बोल जाना, मर जाना, आस्तीन का सांप, कपटी मित्र, लोहा लेना, मुकाबला करना, खेत आना, युद्ध में मारा जाना, उल्टी गंगा बहाना, परंपरा के विरुद्ध काम करना, लकीर का फकीर होना, पुरानी परंपरा का अनुयायी होना, अंक लगाना, गले लगाना, घी के दिए जलाना, खुशियां मनाना और पौ बारह होना, लाभ ही लाभ होना। आगे पर्यायवाची। पर्याय का अर्थ होता है बदले में आने वाले लगभग सारे शब्द जिनके पर्याय अर्थात बदले में बहुत शब्द आते हैं। इन पर्यायवाचियों शब्दों में अर्थ थोड़ा अंतर भी होता है, किंतु ये होते हैं एक ही चीज के पर्याय। जैसे कपड़ा का, ये जो पूछे गए हैं आपका इंपॉर्टेंट कुछ एग्जाम्पल बता दें। कपड़ा का पर्याय क्या हो गया? वस्त्र, अंबर, परिधान, आवरण। आकाश का गगन, नभ, व्योम, अंबर, आसमान। जल का पानी, नीर, वारी, उदक, सलील। आँख का नेत्र, नयन, लोचन, विलोचन, दृष्टि, चक्षु। चंद्र का इंदु, शशि, सुधांशु, हिमांशु, राकेश, मयंक।
आगे विपरीतार्थक शब्द, किसी शब्द का विपरीत या विलोम उल्टा अर्थ बताने वाले शब्द को विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। जैसे प्रतिकूल के अनुकूल, उपकार के अपकार, आगमन के प्रस्थान, उग्र के सौम्य, अनुराग के विराग, अनुरक्ति के विरक्ति, परलोक के इहलोक, अग्नि के विज्ञ, मुख के बाचल, कृतज्ञ के कृतधन्य, आस्तिक के नास्तिक। आगे है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। जो कुछ नहीं जानता अज्ञ, जानने की इच्छा जिज्ञासा, जो सब कुछ जानता है सर्वज्ञ, जो पहले हुआ है भूतपूर्व, जो पहले कभी नहीं हुआ अभूतपूर्व, मरने की इच्छा मुर्मसा, जीने की इच्छा जिजीवसा, जानने की इच्छा जिज्ञासा, जो अंडे से जन्मता है अंडज, जो पसीने से जन्मता है स्व स्वेदज, जो विलंब से काम करे दीर्घसूत्री, जिसके दस मुख हो दस, जिसके दस मुख हो दसानन, जिसके नख सूप के समान हो शूर्पणखा, पीने की इच्छा पिपासा। आगे संधि समास में अंतर, ये भी आपसे पूछा जा गया है बहुत बार। तो संधि, संधि क्या होता है? इसमें दो वर्णों का मेल होता है, समास में दो पदों का मेल होता है। संधि में समास के नियम नहीं लगते, जबकि इसमें कभी-कभी संधि के नियम समास में लगते हैं। इसमें वर्णों का विच्छेद होता है, समास में पदों का विग्रह होता है। और इस प्रकार से आपके पूरा ग्रामर पोर्शन समाप्त हुआ। और आप फिर उसके अलावे हमारे चैनल से आप पूरा का पूरा बुक्स पोर्शंस भी देख लें और आप अपने हिंदी के तैयारी में जुटे रहें। गुड लक, फिर मिलेंगे अगले।